आज की क्लास में क्या पढ़ने वाले हैं? तो बच्चों, आज की क्लास में हम पढ़ेंगे हर का परिमेयकरण करना। क्या होता है हर का परिमेयकरण करना, चलिए देखते हैं। सबसे पहले तो बच्चों पिछली कक्षा, कक्षा का दोहरान कर लेते हैं। इससे पिछली क्लास में हमने सीखा था कि अगर हम दो परिमेय संख्याओं को जोड़ते हैं, है ना, मतलब एक परिमेय संख्या और एक अपरिमेय संख्या, तो उनको अगर हम जोड़ें या घटाएं तो हमें क्या मिलेगा? अगर हम क्या करते हैं बच्चों, एक परिमेय संख्या ले लेते हैं और एक अपरिमेय संख्या ले लेते हैं और इनको हम क्या करते हैं, जोड़ते हैं या इनकी हम, इनको हम घटाते हैं, तो बच्चों हमें क्या मिलती है, अपरिमेय संख्या ही मिलती है। हमें क्या मिलती है बच्चों, अपरिमेय संख्या मिलती है। इसके बाद अगर हम दो अपरिमेय संख्याओं को लें, अपरिमेय संख्या और अपरिमेय संख्या, यदि हम दो अपरिमेय संख्याओं को लें, इनको हम जोड़ें, घटाएं, गुणा करें या भाग दें, तो क्या रिजल्ट आता है बच्चों? तो जो आपका परिणाम है वो परिमेय भी हो सकता है या अपरिमेय भी हो सकता है। वो दोनों में से कुछ भी हो सकता है, परिमेय भी हो सकता है और अपरिमेय भी हो सकता है। ठीक है, इसके बाद हमने पढ़ा था संक्रियाओं में व्यंजकों को हल करना, और व्यंजकों को हल करने के लिए हमने सर्वसमिकाएं पढ़ी थी, जैसे a प्लस बी का पूर्ण वर्ग, ये किसके बराबर, a का वर्ग प्लस बी का वर्ग प्लस क्या होता है, टू ए बी होता है, ये हमने पढ़ा था। इसके बाद हमने पढ़ा बच्चों a माइनस बी का पूर्ण वर्ग, ये क्या होता है, a का वर्ग प्लस बी का वर्ग माइनस का टू ए बी। ठीक है, इसके बाद हमने क्या पढ़ा बच्चों, अगर a और b को जोड़ो और a और b को घटाओ तो ये किसके बराबर होता है, a का वर्ग माइनस बी का वर्ग। भाई एक बार हम a और b को जोड़ रहे हैं और एक बार हम a और b को घटा रहे हैं, तो ये किसके बराबर होगा, a का वर्ग माइनस बी का वर्ग। क्लियर है, सबको आ रहा है समझ में? सबको समझ में आ रहा है? चलिए आगे बढ़ते हैं बच्चों, और अब हम सीखेंगे हर का परिमेयकरण करना। पहले तो बेटा ये समझो कि हर का परिमेयकरण करना होता क्या है। बच्चों हमारी जो कोई भी ऐसी संख्या है, वास्तविक संख्या, कोई भी वास्तविक संख्या जिसका हर जो है क्या है बच्चों, अपरिमेय है। ध्यान से सुनो, हर कैसा है बच्चों, अपरिमेय। ठीक है, तो अगर हर जो है बेटा वो अपरिमेय है और आप उसको क्या कर रहे हो, हर है आपका अपरिमेय और उस अपरिमेय को आप बना रहे हो क्या, परिमेय। आपका हर कैसा है बच्चों, अपरिमेय, और उसको आप क्या ऐसा बना रहे हो, परिमेय बना रहे हो। तो अगर आप अपरिमेय संख्या के हर को, है ना, जो, जो जिसका हर कैसा है, अपरिमेय है, तो उसको क्या, कैसा बनाते हो, परिमेय बनाते हो। तो इसी को हम कहते हैं बच्चों परिमेयकरण।
यानी कि रेशनलाइजेशन, रेशनलाइज कर रहे हो आप उसके हर को, यानी कि डिनोमिनेटर को। ठीक है बच्चों, अब कैसे किया जाता है ये, अब बात करते हैं इसकी। तो बच्चों देखो, जैसे मान लो आपके पास क्या है, आपके पास है आ, बटे में आपके पास मान लो वर्गमूल के अंदर ए है कोई संख्या, मान लो अगर आपके पास वर्गमूल के अंदर ए कोई संख्या है और आपको इसको क्या करना है, इसके हर को परिमेय में बदलना है, तो आप क्या करोगे, अभी ये क्या है अपरिमेय संख्या, आप इसको बदलो परिमेय संख्या में, तो क्या करोगे, वर्गमूल ए से ऊपर भी गुणा करोगे, वर्गमूल ए से नीचे भी गुणा करोगे, तो ये क्या बन जाएगा। अब देखो ऊपर तो वर्गमूल ए ही रहा भाई, जैसे यहाँ पर एक था तो एक की ये वर्गमूल ए में गुणा हुई, वो तो वर्गमूल ए ही रहा, और जब वर्गमूल ए की वर्गमूल ए में गुणा होगी तो वो वर्गमूल क्या होगा, हट जाएगा, तो सिर्फ आपके पास क्या रह जाएगा, ए रह जाएगा। अब बेटा देखो, पहले आपकी जो संख्या थी, इससे होता क्या है बेटा, आपकी संख्या नहीं बदलती है, संख्या अभी भी आपकी वही रहेगी जो पहले थी, बस आपने क्या कर दिया, उसका जो हर था वो पहले अपरिमेय संख्या था, अब आपने उसके हर को परिमेय संख्या बना दिया, तो इसी को हम कहते हैं परिमेयकरण। जैसे हमारे पास यहाँ पर एग्जाम्पल है बच्चे, क्या है कि एक बटे रूट दो के हर का परिमेयकरण कीजिए। कैसे करेंगे इसका परिमेयकरण? देखो बेटा यहाँ पे वर्गमूल के अंदर क्या है बटे में रूट दो, तो आप क्या करो, रूट दो से ऊपर भी गुणा करो, रूट दो से नीचे भी गुणा करो, तो आपकी ये संख्या किसमें बदल जाएगी। देखो एक बटे में वर्गमूल के अंदर दो है। अब परिमेयकरण करने के लिए बच्चों मैंने क्या किया, जो ये एक बटे में वर्गमूल दो है, इसमें मैंने वर्गमूल दो से ऊपर भी गुणा कर दी और वर्गमूल दो से मैंने नीचे भी गुणा कर दी, वर्गमूल दो से ऊपर भी गुणा कर दी, वर्गमूल दो से नीचे भी गुणा कर दी। तो जब वर्गमूल दो की वर्गमूल एक में गुणा होगी बच्चों तो क्या आएगा बताना जरा। जब वर्गमूल दो की वर्गमूल एक में, एक में गुणा हुई तो ये तो आपके पास आ गया वर्गमूल दो, ये तो आपके पास वर्गमूल दो आ गया। और जब वर्गमूल दो की वर्गमूल दो में गुणा होगी बेटा तो ये आपके पास क्या आ जाएगा, दो आ जाएगा। देखो वर्गमूल दो की एक में गुणा होगी तो वर्गमूल दो आएगा, और वर्गमूल दो की वर्गमूल दो में गुणा करोगे तो वर्गमूल हट जाएगा, यानी कि क्या आ जाएगा, दो। अब देखो संख्या आपकी वही है, जो संख्या आपकी पहले थी ये संख्या भी यही है, लेकिन पहले जो आपका ये संख्या थी ना, इसका जो ये हर था ये कैसे था, अपरिमेय था। इसका ये हर कैसा था बच्चों, अपरिमेय। और अब इसका हर ये कैसा बन चुका है, ये जो अब इसका हर बन चुका है बेटा, दो तो कैसी संख्या होती है, दो तो परिमेय संख्या होती है ना, बताओ, दो तो कैसी संख्या होती है? परिमेय संख्या। तो हर अपरिमेय से कैसे बदल गया? परिमेय संख्या में बदल गया। इसको हम कहते हैं बच्चों परिमेयकरण, यानी कि रेशनलाइजेशन। ठीक है, समझ में आया सबको? चलिए आगे बढ़ते हैं बच्चों। अगला है हमारे पास, क्या कह रहे हैं, एक बटे में सात प्लस तीन रूट दो के हर का परिमेयकरण कीजिए। मतलब यहाँ पर जो हर में संख्या दी हुई है वो अपरिमेय संख्या है और इसको हमें परिमेय संख्या में बदलना है। तो क्या करते हैं बच्चों, देखो ऐसा होता है कि यहाँ पर हमें जो संख्या दी है, क्या दी हुई है, एक बटे में सात प्लस का तीन वर्गमूल के अंदर दो। तो इसका परिमेयकरण करने के लिए आप क्या करोगे, जरा ध्यान दो बच्चों। इसका परिमेयकरण करने के लिए एक बटे में सात प्लस के तीन रूट दो है ना, आप क्या करने वाले हो, आप इसकी गुणा करने वाले हो। किससे? देखो सात और तीन रूट दो लिख लो, सात लिख लो और तीन रूट दो लिख लो। ऐसे ही इसके बटे में भी सात लिख लो और तीन रूट दो लिख लो। अब आपको देखना है बच्चों चिन्ह कौन सा है, प्लस का चिन्ह है या माइनस का चिन्ह है। अब आप ये देखोगे तो आपने देखा कि यहाँ पर तो प्लस का चिन्ह है, तो जो भी चिन्ह यहाँ पर होगा बच्चों उसका ठीक विपरीत चिन्ह लगाओगे। अब आप यहाँ पे आई बात समझ में, अगर यहाँ पे प्लस होगा तो आप माइनस लगाओगे दोनों जगह, अगर आप यहाँ पे माइनस होगा तो आप यहाँ पे दोनों जगह क्या लगाओगे, प्लस लगाओगे। आई बात समझ में? तो यहाँ पर प्लस है तो मैं क्या करने वाला हूँ, दोनों ही जगह माइनस लगाऊँगा। ठीक है, तो क्या होगा बेटा, ऊपर तो क्या हो जाएगा, ऊपर तो आपके पास आएगा एक की गुणा होगी सात माइनस तीन रूट दो में, और नीचे क्या होगा बटे में, बटे में नीचे आ जाएगा बच्चों सात प्लस का तीन रूट दो और गुणा में क्या होगा सात माइनस का तीन रूट दो, ये होगा। देखो ऊपर तो इस पूरे की गुणा एक में हो जाएगी और नीचे इस पूरे की गुणा इसमें हो जाएगी। अब यहाँ देखो क्या बन रही है बच्चों, सर्वसमिका बन रही है। तो ये सर्वसमिका बनाने के लिए ही हमने ये चीज की है, सर्वसमिका बन जाए इसीलिए हमने ये काम किया है। और यहाँ पर कौन सी सर्वसमिका बनी है बेटा, हर बार आपकी ये वाली सर्वसमिका बनेगी, ए प्लस बी और गुणा में ए माइनस बी, जो किसके बराबर होती है बच्चों, ए का वर्ग माइनस बी का वर्ग। ए प्लस बी गुणा में ए माइनस बी, यानी ए का वर्ग माइनस बी का वर्ग। वही सर्वसमिका आप यहाँ पर लगाएँगे। तो बच्चों यहाँ से कितना आ जाएगा, देखो यहाँ से आपके पास आ जाएगा सात माइनस का तीन रूट दो सात माइनस का तीन रूट दो, और बटे में क्या होगा देखो, यहाँ पर ए की जगह पे क्या है? सात, और बी की जगह पे क्या है? तीन रूट दो है। तो आपने क्या किया? सात का वर्ग कर दिया और माइनस तीन रूट दो का भी क्या कर दोगे? वर्ग कर दोगे। सात का भी वर्ग कर दिया, तीन रूट दो का भी वर्ग कर दिया। तो बेटा कितना आ जाएगा आपके पास? सात माइनस का तीन रूट दो, ऊपर वाला तो ऐसे ही चलता रहेगा, और नीचे क्या आएगा? सात का वर्ग, सात सत्ते उनचास माइनस, बेटा यहाँ पर क्या होगा देखो, तीन का भी वर्ग करोगे और रूट दो का भी वर्ग करोगे, तो तीन का वर्ग कितना होगा? तीन तिया नौ, और रूट दो का वर्ग करोगे तो उसका वर्गमूल जो है वो हट जाएगा। अगर जब रूट दो का वर्ग करेंगे तो उसका वर्गमूल क्या होगा? हट जाएगा। तो कितना आ जाएगा? यहाँ से आपके पास आ जाएगा दो। अब नौ और दो की क्या कर दो? गुणा कर दो, तो कितना आ जाएगा बच्चों यहाँ से बताना जरा, ये कितना आएगा? ये आपके पास यहाँ से आ जाएगा सात माइनस का तीन रूट दो, और बटे में कितना होगा देखो उनचास, और नौ दूनी कितना होता है अठारह। अब यहाँ से बताओ कितना आएगा, यहाँ से आपके पास आ जाएगा सात माइनस का तीन रूट दो, और बटे में कितना होगा बच्चों, नौ में से आठ गया एक, चार में से एक गया तीन। संख्या अभी भी आपकी वही है जो पहले थी, ये मत समझना कि आपकी संख्या बदल गई। जो ये संख्या थी ये संख्या भी वही है, केवल फर्क क्या पड़ा है कि यहाँ पर आपका जो हर था वो अपरिमेय संख्या था, और यहाँ पर जो आपका हर दिखाई दे रहा है इकतीस तो कैसी संख्या है? परिमेय संख्या है। तो बेटा हमने हर को अपरिमेय से परिमेय में बदल दिया, इसी को हम कहते हैं परिमेयकरण। ठीक है, समझ में आ रही है बात? इसी को हम क्या कहते हैं बच्चों? परिमेयकरण कहते हैं। वो आपका आंसर होगा। ठीक है, समझ में आ रहा है सबको? चलूं आगे? ठीक है, आगे बढ़ते हैं बच्चों। अगला क्या है? पाँच बटे में वर्गमूल के अंदर तीन और वर्गमूल के अंदर पाँच के हर का परिमेयकरण कीजिए। चलिए इसका परिमेयकरण करते हैं बच्चों, बताओ क्या आएगा। अभी मैंने आपको एक तरीका बताया क्या करना होता है। भाई देखो, पाँच दिया है और बटे में क्या दिया है? वर्गमूल के अंदर तीन और वर्गमूल के अंदर पाँच, और बीच में क्या है बच्चों? माइनस। कैसे करोगे इसका परिमेयकरण बताओ, कैसे परिमेयकरण किया जाए? तो बेटा परिमेयकरण करने के लिए आप जरा ध्यान दो, ऊपर क्या है पाँच, नीचे क्या है वर्गमूल तीन, वर्गमूल पाँच। तो आपको क्या करना पड़ेगा, आपको बच्चों यहाँ पर देखो वर्गमूल तीन है और वर्गमूल पाँच है, तो आप क्या करो, देखो पाँच तो रहने ही दो ऊपर, है ना, और यहाँ पे आपने लिखा वर्गमूल तीन और माइनस वर्गमूल पाँच। आप क्या करोगे, इसमें गुणा करोगे। किससे गुणा करोगे बच्चों? देखो आपने लिखा यहाँ पर वर्गमूल तीन और आपने लिखा वर्गमूल पाँच, नीचे भी आपने लिखा वर्गमूल तीन और आपने लिखा वर्गमूल पाँच। अब आप देखोगे बेटा चिन्ह, तो आपने देखा यहाँ पर है माइनस का चिन्ह, तो किससे गुणा करोगे? आपने देखा ना यहाँ पे तो माइनस है, तो भैया दोनों जगह क्या लिखोगे? प्लस लिखोगे। अगर प्लस होगा तो माइनस का चिन्ह लगाओगे, लिख लो इस चीज को। यदि प्लस होगा तो माइनस का चिन्ह लगाओगे और अगर माइनस होगा तो प्लस का चिन्ह लगाओगे। सीधी बात, नो बकवास, ठीक है। अब क्या होगा बेटा, यहाँ से ये कितना आ जाएगा बताओ। देखो पाँच की तो गुणा होगी इस पूरे में, तो ये कितना आएगा? पाँच की गुणा किसमें हो गई? वर्गमूल तीन प्लस वर्गमूल पाँच में, ठीक है। और बटे में कितना आएगा? देखो बटे में फिर से वही कहानी बन रही है, वर्गमूल तीन माइनस वर्गमूल पाँच, एक बार जोड़ रहे हैं और एक बार क्या कर रहे हैं, घटा रहे हैं। वर्गमूल तीन प्लस वर्गमूल पाँच, देख लो फिर से सर्वसमिका बन गई। बार बार मैंने आपसे यही कहा कि यही वाली सर्वसमिका बनेगी, कौन सी बताओ? वही वाली सर्वसमिका बन रही है, ए प्लस बी और गुणा में ए माइनस बी। तो क्या हो जाएगी ये सर्वसमिका? ये सर्वसमिका बराबर होगी ए का वर्ग माइनस बी का वर्ग, ए का वर्ग माइनस बी का वर्ग। यहाँ लगाओ, बताओ क्या आएगा। देखो ये आपका किसके बराबर हो जाएगा, पाँच वर्गमूल तीन प्लस वर्गमूल पाँच। बेटा गुणा करके भी कोई फायदा नहीं है, अगर मैं इसके अंदर गुणा भी करूँ तो कोई मतलब नहीं है, वो वही बात होगी। अच्छा नीचे देखो कितना आएगा, नीचे है ए की जगह पे वर्गमूल तीन और बी की जगह पे क्या है, वर्गमूल पाँच है। ये ए है और ये बी है, ठीक है ना, ये ए है और ये बी है। तो क्या होगा बच्चों, ये आपके पास हो जाएगा वर्गमूल तीन का वर्ग और वर्गमूल पाँच इस पूरे का भी वर्ग होगा और बीच में क्या है, माइनस। ठीक, अब बताओ कितना आएगा इसके बाद। ये आपके पास हो जाएगा पाँच वर्गमूल तीन प्लस वर्गमूल पाँच और बटे में कितना आ जाएगा, वर्गमूल तीन का वर्ग होगा तीन और वर्गमूल पाँच का वर्ग क्या होगा, पाँच। तो तीन में से पाँच क्या कर दोगे, घटा दोगे। घटाओ, बताओ कितना आएगा। तीन में से पाँच क्या कर दो, माइनस, घटा दो, तो भैया कितना आ जाएगा। तो दे, बेटा देखो ये आपके पास आएगा पाँच वर्गमूल तीन प्लस वर्गमूल पाँच और तीन में से पाँच घटाया तो आ गया माइनस का दो।
ठीक है? अब माइनस दो कैसी संख्या है? आप जानते हो, माइनस दो बेटा एक परिमेय संख्या है। जबकि पहले जो आपकी ये संख्या थी, इसका ये हर क्या था? अपरिमेय था। और अब इसका हर कैसा बन चुका है? परिमेय बन चुका है। यही जो है डिफरेंस है बेटा। ठीक है? सबको आया समझ में? सबको समझ में आया बच्चों? क्या करना है, कैसे करना है हर का परिमेयकरण? क्लियर है? बताइए। सारे बच्चों को क्लियर है कि हर का परिमेयकरण कैसे करना है? कोई डाउट तो नहीं है किसी बच्चे को? बताइए। यहाँ तक किसी को कोई डाउट तो नहीं है? चलूं फिर आगे? चलो आगे बढ़ते हैं। अब देखो क्या कह रहे हैं। इसमें कहा जा रहा है कि परिमेय संख्याओं ए और बी को ज्ञात कीजिए। यहाँ पर बेटा ए और बी कैसी संख्याएँ हैं? जो ए है और जो बी है, दोनों कैसी संख्याएँ हैं? परिमेय संख्याएँ हैं। तो ए और बी का हमें मान बताना है। अब उसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा? उसके लिए हमें इसको सरल करना पड़ेगा। ये जो हमें दिया गया है ना दोनों बराबर, तो इसको हमें पहले सरल करना पड़ेगा। तो कैसे करेंगे सरल, बताओ क्या करना चाहिए? देखो ऊपर दिया है हमें वर्गमूल तीन माइनस एक और बटे में दिया है वर्गमूल तीन प्लस एक, फिर क्या दिया है प्लस वर्गमूल तीन प्लस एक और बटे में क्या दिया है वर्गमूल तीन माइनस एक। तो क्या करोगे बताओ, क्या करना चाहिए यहाँ पर? तो बच्चों सबसे पहले आप क्या करो, यहाँ पर इनका दोनों का एलसीएम लो, यानी कि लसा लो। और एलसीएम लेने का बच्चों मैंने आपको कई बार एक बहुत आसान तरीका बताया है कि आप एलसीएम कैसे ले सकते हो, जो दोनों आपको संख्याएँ दी हैं उनकी गुणा करके। ठीक है, यहाँ पर आप एलसीएम कैसे ले लोगे, रूट तीन माइनस एक है। अब देखो यहाँ पर हर में कौन कौन सी संख्या है, ये और ये, तो इन दोनों की गुणा करके ले लो एलसीएम। रूट तीन प्लस एक, रूट तीन माइनस एक, है ना, दोनों हमने संख्याएँ लिख ली। अब क्या करना होता है इसके बाद, इसके बाद करते हैं कैंची वाली गुणा, इसकी इधर और इसकी इधर। कैंची वाली गुणा जानते हो ना, करो जरा गुणा, बताओ क्या आएगा। तो रूट तीन माइनस एक की जब रूट तीन माइनस एक में गुणा होगी तो ये क्या हो जाएगा, रूट तीन माइनस एक का पूर्ण वर्ग हो जाएगा। और जब रूट तीन प्लस एक की रूट तीन प्लस एक में गुणा होगी तो ये क्या हो जाएगा बेटा, रूट तीन प्लस एक का पूर्ण वर्ग हो जाएगा।
अब देखो, नीचे क्या है? यहाँ पर बेटा आपको तीनों की तीनों सर्वसमिकाएँ लगानी है, जो मैंने आपको तीनों सर्वसमिकाएँ बताई थी। और वो तीनों सर्वसमिकाएँ मैंने कौन कौन सी बताई थी, वो ही आपको यहाँ पर लगानी है। ये है ए माइनस बी का पूर्ण वर्ग। क्या होती है सर्वसमिका, बताओ जरा। देखो ए माइनस बी का पूर्ण वर्ग किसके बराबर? ए का वर्ग प्लस बी का वर्ग माइनस टू ए बी होती है। और ए प्लस बी का पूर्ण वर्ग क्या होती है? क्योंकि ये यहाँ पे लगेगी, है ना? तो ये होती है बच्चों ए का वर्ग प्लस बी का वर्ग और प्लस का क्या आएगा? टू ए बी आएगा। ठीक है? और ये वाली सर्वसमिका तो आप जान ही रहे हो, A plus B, A minus B. एक बार दोनों को जोड़ना, एक बार दोनों को घटाना। तो ये किसके बराबर होती है? ए प्लस बी और गुणा में ए माइनस का बी, ये बराबर होती है ए का वर्ग माइनस बी का वर्ग। ये किसके बराबर होती है? ए का वर्ग माइनस बी का वर्ग। देखो मैंने आपको ये सर्वसमिकाएँ भी याद दिलवा दी। ये सर्वसमिकाएँ आपको तीनों याद रखनी है, ये ही यहाँ पर लगनी है। लगाओ, बताओ क्या आएगा। चलो बोलो जल्दी से, कितना आएगा यहाँ पर बताओ। देखो यहाँ ए की जगह पे है रूट तीन, बी की जगह पे क्या है एक। तो आपने क्या किया, रूट तीन का आपने कर दिया बच्चों वर्ग, फिर क्या किया आपने एक का वर्ग कर दिया, फिर क्या होगा माइनस दो गुणा रूट तीन गुणा एक, और फिर क्या है रूट तीन प्लस एक का वर्ग, यानी यहाँ पर ये वाली सर्वसमिका लगेगी। तो ये क्या हो जाएगा, ये आपके पास हो जाएगा प्लस रूट तीन का वर्ग प्लस एक का वर्ग और प्लस क्या आएगा दो गुणा में रूट तीन गुणा में एक, और इस पूरे के बटे में क्या आ जाएगा बच्चों बताओ। यहाँ पे रूट तीन प्लस एक रूट तीन माइनस एक, यानी कि रूट तीन का वर्ग और माइनस एक का वर्ग, ये आ जाएगा। अब यहाँ से कितना हो जाएगा बच्चों बताओ, यहाँ से आपके पास हो जाएगा रूट तीन का वर्ग आएगा तीन, एक का वर्ग होगा एक, माइनस दो रूट तीन, दो रूट तीन प्लस ये होगा रूट तीन का वर्ग तीन, एक का वर्ग एक, और ये होगा प्लस का दो रूट तीन, और बटे में कितना आ जाएगा रूट तीन का वर्ग कितना होगा तीन होगा, एक का वर्ग कितना होगा एक होगा। अब बच्चों देखो ये वाला दो रूट तीन माइनस का है, ये वाला दो रूट तीन प्लस का है, तो माइनस से प्लस वाला खत्म हो जाएगा, हो जाएगा ओके। इसके बाद क्या बचेगा बच्चों, यहाँ से तीन और एक चार, और तीन और एक चार, नीचे कितना आया तीन में से एक गया तो दो, तो ये कितना हो गया चार और चार बताओ। अरे यही तो होगा क्या कुछ और होगा? बोलो भैया, बताओ जल्दी से। देखो दो रूट तीन से आपका दो रूट तीन कट गया, यही होगा ना? हाँ, दो रूट तीन से दो रूट तीन कट गया, तीन और एक चार, तीन और एक चार, ओके। और इसके बाद क्या होगा? हाँ, तो चार और चार कितना हो गया? आठ, और बटे में हो गया आपका दो। आठ बटे दो का मतलब कितना आ गया? दो चौक आठ, यानी चार आ गया। और ये जो संख्या आपको दी है ये किसके बराबर दी है? ये संख्या आपको इसके बराबर दी हुई है, ए प्लस रूट तीन बी। अब बताओ ए और बी क्या होंगे? तो बेटा चार को आपको इस रूप में लिखना है, कैसे लिखोगे? अच्छा देखो एक बात समझना बेटा, ध्यान से समझो एक बात जो मैं आपको बताना चाह रहा हूं। क्या चार को हम ऐसे नहीं लिख सकते? देखो बेटा जी, ये जो आपके पास चार आया है, क्या चार को हम चार प्लस जीरो लिख सकते हैं? क्योंकि अगर आप चार में जीरो जोड़ोगे तो चार ही आएगा, तो लिख सकते हैं ना। अच्छा, अब कौन नहीं है यहां पर बताओ, कौन नहीं है? रूट तीन नहीं है ना? बोलो, रूट तीन ही तो नहीं है और बी भी नहीं है, वही दोनों तो जीरो हैं। जो ये रूट तीन बी है पूरा का पूरा, भैया यही तो जीरो है, बताओ यही तो जीरो है। तो आप क्या लिख सकते हो इसको? बोलो, इसको आप क्या लिख सकते हो बच्चों? इसको आप लिख सकते हो बेटा चार, ठीक है, और जीरो को आप लिख सकते हो क्या? जीरो को आप लिख सकते हो जीरो गुणा में वर्गमूल के अंदर तीन, क्योंकि आपको ए और बी बताना है। आपको क्या बताना है? ए और बी। देखो बी क्या है? आपकी परिमेय संख्या है, और रूट तीन क्या है? आपकी अपरिमेय संख्या। और इन दोनों की गुणा क्या आ रही है? जीरो। इसका मतलब बी ही जीरो होगा होगा तभी तो दोनों की गुणा जीरो होगी। रूट तीन थोड़ी ना जीरो होगा, बताओ, रूट तीन तो जीरो होगा नहीं, तो इसका मतलब कौन जीरो होगा? बी ही तो जीरो होगा। जब बी जीरो होगा तभी तो जीरो की रूट तीन में गुणा क्या आएगी? जीरो आएगी। और बी क्या है बच्चों? बी है आपकी एक परिमेय संख्या। अब अगर आप इसकी तुलना करो किससे, अगर आप इसकी तुलना कर दो किससे, ए प्लस बी रूट तीन से, यही तो है आपका यहाँ पे, ये आपका क्या है? ए प्लस रूट तीन बी, या इसको आप कह लो बी रूट तीन, बात एक ही है। तो ए बराबर क्या होगा, जब आप यहाँ पे तुलना करोगे तो तुलना से, तुलना से क्या आ जाएगा? ए बराबर आ जाएगा चार, बी बराबर आ जाएगा जीरो। ठीक है, कितना आ गया? ए बराबर आ गया चार और बी बराबर आ गया जीरो। ये आपका आंसर हो गया।
और क्या है? ए बराबर चार और बी बराबर ज़ीरो। ये दोनों क्या है बच्चों आपकी? परिमेय संख्या है। कितने बच्चों को समझ में आ गया? कोई डाउट तो नहीं है किसी को? ए बराबर चार, देन बी बराबर ज़ीरो। अब किसी को कोई डाउट हो तो वो बच्चा बोले। है किसी को कोई डाउट? समझ में आ गया सबको? चलो ठीक है, आगे बढ़ते हैं बच्चों। और क्विज करने से पहले एक दो सवाल जरा और कर लेते हैं, ठीक है? ठीक है, तो आप जरा मुझे किसका परिमेयकरण करके दिखाइए। आप लोग जरा मुझे इसका परिमेयकरण करके दिखाइए। किसका भाई? देखो, आ, यस, तीन प्लस रूट पांच बटे में, ठीक है, तीन माइनस रूट पांच। करो जरा इसका परिमेयकरण, बताओ क्या आएगा। इसके हर का परिमेयकरण करिए और बताइए क्या आएगा आंसर। करिए बच्चों, और इसके बाद फिर हम लोग क्विज करेंगे। चलो करो, बताओ क्या आएगा। क्या है? तीन प्लस रूट पांच और बटे में क्या है? तीन माइनस रूट पांच। इसका क्या करना है? परिमेयकरण करना है। कैसे करते हैं हर का परिमेयकरण बताओ। तीन प्लस रूट पांच, मैं रुका हुआ हूं बच्चों, आप लोग सॉल्व करिए और मुझे बताइए आंसर कमेंट सेक्शन में जल्दी से क्या आएगा। तीन प्लस रूट पांच और बटे में तीन माइनस रूट पांच किसके बराबर होगा? चलिए तो देखते हैं बच्चों कैसे करेंगे इसको। अभी इसका अगर हमें परिमेयकरण करना है तो क्या करना पड़ेगा? तीन प्लस रूट पांच और बटे में क्या है? तीन माइनस रूट पांच। तो मैं यहां पर क्या लिख लूं, गुणा मुझे करनी है तो मैं यहां पर एक तो तीन लिख लूं और एक रूट पांच लिख लूं, ऊपर भी है ना रूट पांच है, ठीक कर लेते हैं इसको। क्या है बच्चों ये रूट पांच है और नीचे भी ऐसे ही लिख लेता हूं तीन और रूट पांच। फिर क्या करेंगे बच्चों हम लोग, बताओ जरा। अब हम क्या करें, अब हम यहां पर क्योंकि माइनस का चिन्ह, नीचे वाला चिन्ह देखना होता है, नीचे वाला चिन्ह देखा जाता है, नीचे है माइनस, तो आप क्या लगाओगे, आप लगाओगे प्लस।
अब ऊपर क्या हो जाएगा बताना जरा। जब तीन प्लस रूट पाँच की तीन प्लस रूट पाँच में गुणा होगी तो क्या आएगा? तो बेटा जब तीन प्लस रूट पाँच की तीन प्लस रूट पाँच में गुणा होगी तो तीन प्लस रूट पाँच का क्या हो गया? पूरे का वर्ग हो गया। और बटे में क्या आ जाएगा? बटे में आपके पास आएगा बेटा ए माइनस बी गुणा ए प्लस बी। तो ये हो गया आपके पास तीन माइनस रूट पाँच और गुणा में तीन प्लस रूट पाँच। यह हो गया। अब ऊपर भी सर्वसमिका लगनी है और नीचे भी सर्वसमिका लगनी है। तो बताओ क्या आ जाएगा? ऊपर आएगा आपका तीन का वर्ग, है ना? कौन सी सर्वसमिका लगनी है? ए प्लस बी का पूर्ण वर्ग। ए प्लस बी का पूर्ण वर्ग किसके बराबर होता है? ए का वर्ग प्लस बी का वर्ग प्लस क्या होता है? टू ए बी, है ना? और एक हमारे पास सर्वसमिका होती है बच्चों, ए प्लस बी गुणा में ए माइनस बी, तो ये किसके बराबर होगी? ए प्लस बी गुणा ए माइनस बी, तो ये बराबर होती है बच्चों ए का वर्ग माइनस बी का वर्ग। क्लियर? अब देखो क्या करोगे आप यहाँ पे, तो ऊपर आपने ये वाली सर्वसमिका लगाई तो तीन का वर्ग और बी की जगह पे है वर्गमूल पाँच, उसका वर्ग आ गया, और प्लस क्या होगा? दो गुणा में ए की जगह पे है तीन और बी की जगह पे है वर्गमूल पाँच, बटे में क्या होगा बच्चों? बटे में आपके पास आएगा ए की जगह पे है तीन, बी की जगह पे है वर्गमूल पाँच, तो तीन का हो गया वर्ग और माइनस वर्गमूल पाँच का हो गया वर्ग, तो ये कितना हो जाएगा यहाँ से? तीन तिया नौ, वर्गमूल पाँच का वर्ग करेंगे बेटा तो उसके ऊपर से वर्गमूल हट जाएगा, वर्ग से वर्गमूल हट जाएगा, तो क्या आ गया? पाँच आ गया। और दो तिया छह, छह की गुणा होगी रूट पाँच में तो कितना आ जाएगा? छह रूट पाँच आ जाएगा। और बटे में क्या आ जाएगा बच्चों? तीन तिया नौ, और वर्गमूल पाँच का वर्ग करेंगे तो कितना होगा? देखो वर्ग से वर्गमूल हट जाएगा तो नौ, देखो पाँच आ जाएगा आपके पास, इसका मतलब ये कितना हो जाएगा? नौ और पाँच चौदह, नौ और पाँच चौदह हो गए, और प्लस कितना हो गया? छह रूट पाँच। और देखो नौ में से पाँच घटाएँगे तो कितना आएगा? नौ में से पाँच घटाओगे तो चार आएगा। अब आप एक काम कर सकते हो कि ऊपर से और नीचे से दो कॉमन ले लो। अगर आप ऊपर से दो कॉमन ले लोगे तो क्या बन जाएगा? देखो मैंने क्या किया, ऊपर से दो बाहर निकाला तो क्या बचा? दो के पहाड़े में चौदह कितनी बार में आता है? सात बार में। और छह कितनी बार में आता है? तीन बार में, तो तीन रूट पाँच हो गया। और बटे में क्या है बच्चों? चार।
तो दो एकम दो, दो दूनी चार, भाई क्या आया ये? दो एकम दो, दो दूनी चार। तो ये आपका किसके बराबर आ गया वो संख्या? वो संख्या आपके पास आ गई, कहाँ लिखूं? यहाँ लिख देता हूँ, चलो। ये संख्या आ गई सात प्लस कितना? तीन रूट पांच और बटे में आ गया दो। तो ये संख्या यही है जो ये है, ये दोनों संख्याएँ एक ही हैं। बस हुआ क्या है, यहाँ पर इसका हर अपरिमेय संख्या था और इसका हर कैसा है? परिमेय संख्या है। इसी को कहते हैं बच्चों हर का परिमेयकरण करना। ठीक है, यहाँ तक सबको समझ में आ गया? बताओ, अब तो इतना तो क्लियर है सबको। चलो ठीक है, अब इसके बाद बच्चों हम लोग करते हैं quiz. Let's do the quiz. Quiz के लिए तैयार हो जाइए, और वही वाली बात है कि सारे बच्चों को आंसर करना है। तो ये रहा बेटा क्विज का सवाल, बताइए क्या होगा इसका जवाब। जब वर्गमूल दस की वर्गमूल पंद्रह में गुणा करोगे तो उसका मान क्या आएगा? वर्गमूल दस की वर्गमूल पंद्रह में, बहुत ध्यान से करना बच्चों, जल्दबाजी में गलत नहीं करना है, ठीक है। एक एक कंसेप्ट जो है, एक एक बात जो है, छोटी छोटी सी बात जो है, छोटी छोटी सी चीजें जो है, उनको हम बच्चों बहुत ध्यान से पढ़ रहे हैं, बहुत ध्यान से कर रहे हैं। आप लोग भी इस चीज को महसूस कर रहे होंगे, मुझे ऐसा उम्मीद है। कर रहे हो ना महसूस? अच्छा एक बात बताओ बच्चों, क्लास में मजा आ रहा है कि नहीं? अमित सर की क्लास में मजा आता है? बोलो, आता है मजा कि नहीं? समझ में आता है कि नहीं, ये भी बताओ। अमित सर की क्लास में मजा आता है? अमित सर की क्लास में समझ में भी आता है? तो जितने बच्चों को समझ में आता है एक बार मुझे कमेंट सेक्शन में लिखकर बताओ फटाफट। चलो ठीक है, तो बच्चों अगला सवाल देखा जाए, नेक्स्ट क्वेश्चन। ये क्या कह रहे हैं, निम्न में से ये जो संख्या है निम्न में से किसके बराबर है। अब यहाँ पर आपको क्या करना है, परिमेयकरण करना है। करो परिमेयकरण। बेटा क्विज जो होता है ना वो एक तरह से टेस्ट हो जाता है आपका छोटा सा, और आपको चीजें रिवाइज भी हो जाती हैं जो हम लोग क्लास में पढ़ते हैं। इसमें मैं थोड़ा टाइम आपको एक्स्ट्रा दे दे रहा हूं ताकि आप आराम से करो और फिर मुझे बताओ।
हो गया? आई होप कि हो गया होगा सबका। डिस्कस कर लें। चलो तो देखो पहला सवाल क्या था बच्चों? फ़र्स्ट क्वेश्चन था हमारे पास, वर्गमूल दस की गुणा करनी है वर्गमूल पंद्रह में। तो देखो सबसे पहले तो जो ये दोनों अलग अलग है ना, इनको एक साथ कर दो। तो क्या कहना चाह रहा हूँ मैं, देखो वर्गमूल दस है और इसकी हम गुणा कर रहे हैं वर्गमूल पंद्रह में, यही तो है। तो इन दोनों को पहले एक साथ कर दो, तो क्या हो जाएगा देखो, दस की गुणा कर दो किसमें, सीधा पंद्रह में, वर्गमूल के अंदर एक साथ लिख लिया। अच्छा अब दस के अभाज्य गुणनखंड देखते हैं। बेटा दस को आप क्या लिख सकते हो, दो गुणा पांच, क्योंकि दो पंजे दस होता है। अच्छा पंद्रह के अगर मैं अभाज्य गुणनखंड की बात करूँ तो वो क्या होगा, पंद्रह को क्या लिख सकते हो, पांच तिया पंद्रह या तीन पंजे पंद्रह, एक ही बात है, पांच तिया पंद्रह का हो या तीन पंजे पंद्रह का हो। तो बेटा यहाँ पर क्या हुआ है, यहाँ पर देखो पांच का तो दो जोड़ा बन गया, दो बार पांच आ गया ना, तो उसका तो क्या बन गया, जोड़ा बन गया। जिसका जोड़ा बन गया वो वर्गमूल से बाहर आ जाएगा धीरे से। तो भैया पांच तो क्या आ गया, वर्गमूल से बाहर आ गया एक बार, क्योंकि ये अंदर दो बार था तो एक बार बाहर आ गया। अब जो वर्गमूल के अंदर बच गया उनकी गुणा कर दो, तो दो बचा और तीन, तो दो और तीन की गुणा कर दी, तो कितना आएगा पांच और दो तिया हो गया छह। कितना हो गया पांच रूट छह। तो मतलब कौन सा विकल्प सही है, पहला पांच रूट छह सही है। सबको आ रहा है समझ में? चलो ठीक है, आगे बढ़ते हैं बच्चों। अब अगला सवाल जो था इसमें कहा गया था कि ये किसके बराबर होगी, तो बेटा यहां पर हमें क्या करना पड़ेगा, परिमेयकरण करना पड़ेगा। तो देखो परिमेयकरण करो और बताओ क्या आएगा। एक बटे में क्या है, वर्गमूल के अंदर नौ और माइनस क्या है, वर्गमूल के अंदर आठ। तो क्या करना पड़ेगा बच्चों, इसकी गुणा करनी पड़ेगी, वर्गमूल के अंदर नौ और वर्गमूल के अंदर आठ, बटे में भी क्या होगा, वर्गमूल के अंदर नौ और वर्गमूल के अंदर आठ। ठीक है, अब यहां पर अगर माइनस का चिन्ह है तो क्या लगाओगे, प्लस लगाओगे। यहां पर भी देखो बेटा माइनस है तो यहां भी प्लस लगाओगे और यहां भी प्लस लगाओगे, यही तो करोगे। तो कितना आ जाएगा आपके पास यहां से, देखो यहां से आपके पास आ जाएगा वर्गमूल के अंदर नौ प्लस वर्गमूल के अंदर आठ और बटे में क्या होगा, क्योंकि वर्गमूल के अंदर नौ वर्गमूल के अंदर आठ की तो एक में ही गुणा हो रही है तो वो तो वही रहेगा। और नीचे कितना आएगा बच्चों, वर्गमूल के अंदर जो नौ है सुनना ध्यान से। देखो, वर्गमूल के अंदर जो नौ है बेटा, उसको आप तीन भी लिख सकते हो। ठीक है? वर्गमूल के अंदर जो नौ लिखा हुआ है, उसको आप सिंपल क्या लिख सकते हो? तीन भी लिख सकते हो। तो, तो आप चाहो तो वो लिख लो। ठीक है? इसको हटा देते हैं। चलो इसको हटाते हैं। पहले इसे सिंपल ही लिख लेते हैं। ये देखो क्या दिया है। एक बटे में वर्गमूल के अंदर नौ माइनस वर्गमूल के अंदर आठ। अब देखो इसको हम क्या लिख सकते हैं? ये नौ जो वर्गमूल के अंदर दिया है इसको आप सिंपल तीन लिख सकते हो। और जो ये वर्गमूल के अंदर आठ है इसे क्या लिख सकते हैं? देखो वर्गमूल आठ को हम लिख सकते हैं वर्गमूल के अंदर चार गुणा दो, क्योंकि चार दूनी आठ होता है। यहाँ से क्या होगा? दो बाहर आ जाएगा, वर्गमूल के अंदर दो बच जाएगा। चार का वर्गमूल दो बाहर आ गया और वर्गमूल के अंदर दो बच गया। तो ये क्या आ गया आपके पास यहाँ से? दो रूट दो आ गया। अब आपने क्या करना है? अब आप इसका परिमेयकरण करो। तो क्या करोगे? तीन और दो रूट दो, ठीक है? और तीन और दो रूट दो, ये आपने लिख लिया। अब आप क्या करोगे? देखो तीन, यहाँ पे क्या है? माइनस तो आपने किया दोनों जगह प्लस से गुणा। प्लस से करोगे तो कितना आएगा? देखो एक की गुणा हो जाएगी पूरे के पूरे किसमें? तीन प्लस दो रूट दो में। यही है ना? इस एक की गुणा किसमें होगी? तीन प्लस दो रूट दो में होगी, जो कि ये है। ठीक? उसके बाद क्या होगा बेटा? तीन माइनस दो रूट दो और तीन प्लस दो रूट दो तो क्या होगा? तीन माइनस दो रूट दो और तीन प्लस दो रूट दो। अब इनकी जब गुणा करोगे तो क्या आएगा? देखो, तीन प्लस दो रूट दो, ऊपर तो यही रहेगा और नीचे क्या हो जाएगा? ए प्लस बी गुणा ए माइनस बी। ये आपके पास आ जाएगा बेटा तीन का वर्ग माइनस दो रूट दो का वर्ग। तो ये कितना आ जाएगा देखो, तीन और प्लस क्या होगा? दो रूट दो और बटे में क्या होगा? तीन का वर्ग होगा नौ और दो रूट दो का वर्ग क्या होगा? बताओ। दो दूनी चार और रूट दो का वर्ग करोगे तो क्या आएगा? आठ आएगा। यानी नौ माइनस आठ हो जाएगा तो ये आपके पास आ जाएगा तीन प्लस दो रूट दो और नौ में से आठ घटाओगे तो एक आएगा। तो नौ में से आठ घटाओगे तो एक आएगा मतलब ये तो यही वाली संख्या आ गई ना। पहला विकल्प सही है, तीन प्लस दो रूट दो। तो आज के लिए प्यारे बच्चों बस इतना ही रखते हैं। अब आज हमने क्या सीखा? आज हमने सीखा है हर का परिमेयकरण करना, ठीक है? और आज का होमवर्क मैंने आपको ऐप पर दे दिया, जाकर आप कर सकते हैं। अगली क्लास में हम लोग सीखेंगे ज्यामिति विधि से वर्गमूल एक्स का मान ज्ञात करना। तो मिलते हैं फिर आपसे अगली क्लास में, तब तक के लिए सभी बच्चों का बहुत बहुत धन्यवाद।